हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की 2023 की वैकेंसी और इनका शेड्यूल अनाउंस हो चुका है। इसमें पीसीएस से रिलेटेड जो पोस्ट है उनका एग्जाम कब कंडक्ट होगा, ऑफिशियल नोटिस के हिसाब से जो टेंटेटिव डेट इन्होंने दी है एग्जामिनेशन की, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन की डेट है मई मंथ 2023। तो मई 2023 तक के लिए हमारा वन स्टॉप डेस्टिनेशन के फॉर्म में prelims की तैयारी हेतु एक पेड बैच शुरू हुआ है, हिंदी और अंग्रेजी माध्यम में अलग अलग। आप चाहें तो हमारे पेड बैच से जुड़ करके हमारा स्टडी कंटेंट लेकर study for civil service team की एक्सपर्ट गाइडेंस में अपना prelims का कट ऑफ क्लियर कर सकते हैं हमारे साथ। अधिक जानकारी के लिए आप इन गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और फॉर्म भरने की डेट आज से आपको बता दूं शुरू हो चुकी है, जो लोग भी एलिजिबल हैं फॉर्म भरना शुरू कर लीजिएगा। जिन study for civil services के पेड ग्रुप मेंबर्स ने HCS का ये प्री का ग्रुप ज्वाइन कर लिया, ये आपका स्ट्रेटजी वीडियो है जिसके बारे में बताया गया था, ये वीडियो नंबर वन है, ठीक है। इसके बाद वीडियो नंबर टू आएगा। ये दोनों वीडियोस आपको ध्यान से देखने हैं, तभी आपको पूरा यहाँ पर हमारा सिस्टम समझ में आएगा किस तरीके से study for civil service team आपको HCS prelims 2023 की तैयारी कराने वाली है। हमारा पूरा कमिटमेंट यहाँ पर HCS के prelims exam को लेकर है, जिसकी संभावित तिथि मई 2023 हो सकती है। हम ये ग्रुप यहाँ पर अभी 90 दिन की ड्यूरेशन के लिए रन कर रहे हैं, 16 फेब से शुरू होता है और 16 मई तक ही चलेगा। और अगर कोई ऐसी डेट आ जाती है जो कि इससे पहले होती है, मान लीजिए टेंटेटिव डेट आ गई है एक मई, तो ये सारा जो सिस्टम है वो एग्जाम डेट के हिसाब से चेंज किया जाएगा और फिर आपका पूरा कोर्स एक मई से पहले कराने का पूरा प्रयास यहाँ पे किया जाएगा। पूरा प्रयास क्या मतलब हर हाल में करा ही दिया जाएगा। अगर एक मई को एग्जाम होता है तो कोर्स पहले करा दिया जाएगा यहाँ पर, इस बात की कमिटमेंट है। 80% स्टडी मटेरियल आपको ग्रुप ज्वाइन करते ही दे दिया जाएगा, बाकी टेस्ट सीरीज रह जाती है, हमारी पेड क्विज रह जाती है, वो समय समय पर आपको डेली डेली मिलती रहेगी पेड क्विज, और जैसा हमारा टेस्ट सीरीज का शेड्यूल है उस हिसाब से इस शेड्यूल के हिसाब से टेस्ट सीरीज आएगी, ठीक है। मान लेते हैं कि जो है एग्जाम मई में हो रहा है तो ये सारी डेटें शिफ्ट करी जाएंगी और एग्जाम डेट के एटलीस्ट सात दिवस पहले आपकी पूरी टेस्ट सीरीज कंप्लीट करा दी जाएगी, इससे बेफिक्र रहिएगा। जो भी member study for civil services का prelims का पेड ग्रुप ज्वाइन करते हैं उनके लिए जरूरी है कि तीन काम सबसे पहले करें। सबसे पहले स्ट्रेटजी वीडियो देखना है जो यहाँ पे चल रहा है, जो मेंबर्स ज्वाइन हो चुके हैं स्ट्रेटजी वीडियो आपको पूरा देखना है, इसमें बहुत महत्वपूर्ण बातें अभी आगे आपको बताई जाएंगी syllabus के बारे में, pattern के बारे में, और पेपर जो HCS का है उसकी कुछ बारीकियां होती हैं, उसको कैसे समझते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं पेपर, उसको भी वीडियो के अंतिम हिस्से में बताया जाने वाला है। पेड ग्रुप में मटेरियल कैसे देखें वाला वीडियो आप देखेंगे तो समझ में आएगा किस सब्जेक्ट के लिए कौन कौन सी पीडीएफ दी गई है ग्रुप में, वो खाली पेड ग्रुप मेंबर एक्सेस कर सकते हैं। एक स्टेप बाय स्टेप मैसेज दिया गया है पेड स्टडी मटेरियल को एक्सेस करने के लिए, वो भी आपको उस पर बता दिया जाएगा। Haryana PSC के लिए हमने पेड ग्रुप चलाया था 2021 की वैकेंसी के लिए, जिसका एग्जाम सितंबर 2021 में हुआ था। अनफॉर्चुनेटली एग्जाम कैंसिल हुआ था, फिर जुलाई मंथ 2022 में एग्जाम फाइनली कंडक्ट हो पाया था। दोनों ही एग्जाम्स में हमारे साथ कई सारे मेंबर्स आए थे और अपना कट ऑफ उन्होंने क्लियर किया था हमारी स्टडी मटेरियल को स्टडी करके, ठीक है। हमारी गाइडेंस में बहुत सारे लोग यहाँ पर सिलेक्ट हुए थे और हमने पहली बार ग्रुप HCS का चलाया था। हम यहाँ पर दूसरी बार आ रहे हैं HCS के ग्रुप में और हम उम्मीद करते हैं कि पिछले से भी ज़्यादा सिलेक्शन यहाँ पर दे पाएँ। जितने भी लोग हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन करें, मैक्सिमम लोग अपना कट ऑफ क्लियर करके मेन्स लिखें।
एच प्री का syllabus जो है दो पैराग्राफ में निपटाया गया है। हालाँकि जब आप पेपर देखेंगे तो ज़्यादा अंदाज़ा पड़ेगा। जब syllabus बहुत कोहेसिव फॉर्म में दिया जाता है तब वहाँ पर हमको ज़्यादा अंदाज़ा नहीं पड़ता है syllabus पढ़ने से, क्योंकि कई सारी चीज़ें वेग तरीके से लिखी हैं। इसमें लिखा हुआ है कि as may be expected of a well educated person who has not made a special study of any particular scientific discipline. ये इसमें कह रहे हैं कि आ, सवाल ऐसे होंगे कि कोई भी वेल एजुकेटेड पर्सन जो किसी भी स्ट्रीम से हो वो ज़्यादातर सवाल सॉल्व कर लेगा, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक मिथ है। आप देखेंगे कि किसी भी डिसिप्लिन से मान लीजिए कोई आईटी एक्सपर्ट है, उसको आप पेपर दिखाइए कि क्या आप साइंस के क्वेश्चन इसको सॉल्व कर लोगे, तो वो ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाएंगे वो व्यक्ति, क्योंकि इसमें थोड़ा सा स्पेशलाइजेशन चाहिए। यहाँ पर स्टेट पीसीएस का पूरा फ्लेवर यहाँ पर मेंटेन किया है, फैक्ट बेस्ड एग्जाम होता है prelims का। 2021 से pattern चेंज हुआ है, उससे पहले थोड़े से ईजी पेपर्स होते थे, आ, कम लेंदी होते थे, लेकिन 2021 से बिल्कुल pattern चेंज करके रख दिया। 30 पन्नों का पेपर बन के आया था और जो एग्जाम कैंसिल होने के बाद जो री एग्जाम हुआ था जुलाई में, जिसके आंसर की कट ऑफ वगैरह नहीं डिक्लेयर किया गया था, हालांकि बाद में करना चाहिए था। खैर हम एग्जाम के बारे में बात करेंगे तो उसमें भी 30 पेजेस का पेपर आया था, लेकिन उसमें कई सारे बहुत ट्रिकी टाइप के क्वेश्चंस पूछे थे। सारे क्वेश्चंस डिफिकल्ट थे मैं नहीं कहूँगा बिल्कुल भी, अभी पेपर में दिखा रहा हूँ आपको, कई सारे क्वेश्चन एलिमिनेट एलिमिनेट करके निकाले जा सकते थे, हालांकि कुछ क्वेश्चन उसमें टफ भी थे। ठीक है, तो इसमें हम लोग कह सकते हैं कि ईजी मॉडरेट लेवल का पेपर आपको देखने को मिलता है, मॉडरेट टू डिफिकल्ट लेवल का पेपर नहीं कह सकते हैं, क्योंकि कई सारे क्वेश्चन एलिमिनेट करके निकाले जा सकते हैं उसमें भी। जो लोग पेड ग्रुप में आ चुके हैं उनको जरा भी टेंशन नहीं लेना है, पेपर चाहे ईजी गो आ जाए, चाहे मॉडरेट आ जाए, चाहे 2022 री एग्जाम जैसा आ जाए, आप हर हाल में कट ऑफ क्लियर कर सकते हैं अगर आपने स्ट्रेटजी वीडियो को ध्यान से देखा, पेड ग्रुप मटेरियल वाला देखा, और जो है अगर आपने ध्यान से स्ट्रेटजी वाइज हमारी सारी पीडीएफ्स को हमारे गाइडेंस में जो क्विज कराई जाएगी, जो आपको टेस्ट सीरीज कराई जाएगी, जो स्पेशल पीडीएफ दी जाएंगी, जो वॉइस मैसेज से आपको समय समय पर गाइडेंस दिया जाएगा, अगर आपने सीरियसली इन सभी चीज़ों को फॉलो किया तो निश्चित तौर पर आप कट ऑफ भी क्लियर कर सकते हैं। टॉपिक वाइज इसको डिस्कस कर लेते हैं, जो सौ सवाल आते हैं उसमें क्या होता है। अब देखिए, पहले तो पेपर का pattern अलग होता था, 2019 वाला देखें, 2014 वाला, तो इसमें हम ज़्यादा अंदाज़ा नहीं लगा पाएंगे। अभी हम फोकस करेंगे सिर्फ HCS प्री जो कैंसिल हुआ था, जो सितंबर 2021 में हुआ था, फिर जुलाई 2022 में ये जो HCS प्री 2022 का था, हम लोग वैसे तो 2021 वाला ही था, लेकिन हम इसको HCS प्री 2022 लिख रहे हैं क्योंकि ये कैंसिल होने के बाद री एग्जाम हुआ था। तो इन दोनों पेपर्स के हिसाब से ही हमारी पूरी स्ट्रेटजी यहाँ पे बनेगी, क्योंकि यही दोनों पेपर सब तक के सबसे डिफिकल्ट है। वैसे भी हर साल HCS का एग्जाम होता नहीं है। तो pattern समझते हैं। 24 सवाल यहाँ पर इसमें प्री में आए थे और फिर री एग्जाम जब हुआ था तो 21 आए थे। तो हिस्ट्री एक बड़ा पोर्शन है, ये करीब एक बटे चार से एक बटे पाँच हिस्सा तो कवर करता ही करता है। अब जैसे हिस्ट्री हम यहाँ पर लिख रहे हैं तो यहाँ पर एंशिएंट हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, मेडिवल हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, मॉडर्न हिस्ट्री की बात कर रहे हैं। सभी को उतना प्रेफरेंस यहाँ पर देना पड़ेगा जितना जरूरी है। किसी बुक की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी किसी भी सब्जेक्ट में, study for civil services का कंटेंट इनफ होगा। अभी सब बताया जा रहा है, धीरे धीरे ध्यान सुनते समझते हुए चलिए।
साइंस में बारह सवाल आए थे, इसमें बीस हो गए थे, ठीक है? तो कभी भी आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं इसके बारे में। सारे सब्जेक्ट को बराबर यहाँ पे आपको सम्मान देना पड़ेगा। अब जैसे आर्ट कल्चर है, उसका कंटेंट ही कम है तो उस हिसाब से पढ़ा जाएगा। इन्वायरमेंट है, उसका कंटेंट ही थोड़ा सा है, उसमें पिछली बार एक क्वेश्चन आया था, अब की बार चार आए हैं। तो सब कंटेंट का अपना अपना है, हालाँकि कुछ प्रायोरिटी यहाँ पर जरूर डिसाइड करेंगे, जैसे साइंस और हिस्ट्री बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। मिसलेनियस से चार सवाल आए थे, इसमें चार सवाल आए थे। मिसलेनियस की पीडीएफ छोटी सी पीडीएफ है study for civil services की, उसी से आपके मिसलेनियस के सवाल हल होते हैं ज़्यादातर। फिर आपके current affairs के सोलह सवाल इसमें आए थे, इसमें चौदह आए थे। तो current affairs भी एक जरूरी सेक्शन है आपका, एक बटे छः हिस्सा लगभग कवर कर लेता है ये। Geography of India and geography of world, ये दस क्वेश्चन आए थे इसमें और री एग्जाम में तेरह सवाल आए थे। पॉलिटी से उन्नीस सवाल इसमें आए थे, इसमें आठ ही रह गए थे। तो आप देख रहे हैं कि इसमें प्रेडिक्शन नहीं चलेगा कि उसमें इतने आए थे तो उसमें भी इतने आए थे। अब ऐसा हो सकता है कि पॉलिटी सवाल बढ़ जाएँ, आठ की जगह पंद्रह भी हो सकते हैं, बारह भी हो सकते हैं। हरियाणा जी के सिर्फ तीन सवाल आए थे इसमें, जी के करंट मिला के इसमें हरियाणा जी के करंट मिला के जो है तीन सवाल आए थे इसमें भी। तो अभी भी आप देखेंगे हरियाणा जी के और करंट का वेटेज बहुत ज़्यादा नहीं है। जो आखिरी के जो है नाइन्टी फाइव नंबर के बाद को जो क्वेश्चन बचते हैं उसी में थोड़ा सा हरियाणा जी के और करंट डाल दिया जाता है, ठीक है। एग्रीकल्चर जी की बात करें तो एक क्वेश्चन आए थे, इसमें तीन सवाल आ गए थे। और आर्ट कल्चर से छः सवाल इसमें आए थे और इसमें भी छः सवाल आए थे। फिर आपकी इकोनॉमी से चार सवाल आए थे जो कि current affairs से लिंक्ड थे, ज़्यादातर गवर्नमेंट स्कीम से लिंक्ड थे, इसमें चार आए थे, इसमें तीन आए थे। फिर आपका इन्वायरमेंट से एक सवाल आए थे, इसमें चार सवाल आ गए थे। तो ये यहाँ पे pattern है। तो हम क्या चीज़ यहाँ पे समझने की कोशिश कर पा रहे हैं, ये वो सब्जेक्ट है जिनको प्रायोरिटी वाइज अरेंज किया जा सकता है। सबसे पहले हिस्ट्री, फिर आपका current affairs हो गया जो कि काफ़ी स्कोरिंग माना जाता है। हमारी पीडीएफ्स में से दोनों ही एग्जाम्स में जो सितंबर में हुआ था, फिर जो री एग्जाम हुआ था उसमें मैक्सिमम सवाल आप कर सकते थे। फिर इसके बाद साइंस का पोर्शन इंपॉर्टेंट है और फिर ज्योग्राफी का इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इन्वायरमेंट आप रख सकते हैं, आर्ट एंड कल्चर रख सकते हैं, ठीक है, इकोनॉमी रख सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है क्योंकि कट ऑफ इसमें क्या जाता है आप जानते हैं। जो कैंसिल हुआ था पेपर उसमें अड़सठ दशमलव पाँच यहाँ पर करीब कट ऑफ निकला था, हम इसको उनहत्तर मान ले रहे हैं। तो उनहत्तर आपको चाहिए इसमें फाइनली जनरल कैंडिडेट को। तो आपको टारगेट यहाँ पे करना होगा हर हाल में सेवेंटी फाइव प्लस का, ठीक है। बाद वाला जो ये एग्जाम था उसका कट ऑफ आया नहीं, वो पेपर टफ था, हम लोग नहीं कह सकते उसके बारे में क्योंकि ऑफिशियल नहीं आया था। हालाँकि फिर भी पिछहत्तर प्लस का आपको टारगेट रखना है नेट में, और इसमें negative marking भी है, वन फोर्थ की negative marking है इसमें, ठीक है। और आपको हर हाल में निगेटिव हटा करके जो है सेवेंटी फाइव प्लस का टारगेट रखना है, जो कि बिल्कुल अचीवेबल है। study for civilservices के गाइडेंस में हमारे कंटेंट के साथ अचीवेबल है, हालाँकि आपको उसमें मेहनत करनी पड़ेगी। जैसे ग्रुप की शुरुआत में मैंने लिख दिया है, यहाँ पर मेंबर्स अगर हमारे साथ डेली छः से साढ़े छः घंटे अगर देने को तैयार है नब्बे दिन के लिए, तो आप आराम से कट ऑफ क्लियर करने लायक खुद को महसूस कर सकते हैं। हमारे ग्रुप का सिस्टम आप समझिए कि आपको स्टडी मटेरियल ग्रुप में जोड़ा जाता है। जिन लोगों ने स्टडी मटेरियल ग्रुप लिया होगा, मतलब फुल पेड ग्रुप लिया होगा, स्टडी मटेरियल ग्रुप आपको एक मिला होगा। कुछ लोगों ने सिर्फ हरियाणा जीके और टेस्ट सीरीज का ग्रुप लिया है, तो जो जैसा कमिटमेंट है उसके हिसाब से कंटेंट आपके ग्रुप में है। मान लीजिए जिन लोगों ने फुल पेड ग्रुप ज्वाइन किया है तो आपको सारा मटेरियल मिल गया होगा, ठीक है। एट्टी परसेंट मटीरियल शुरुआत में मिल गया होगा, कुछ चीज़ें बाकी है, जैसे पेड ग्रुप में मटेरियल कैसे देखने वाले में हम आपको बता देंगे कि हरियाणा जीके का पहला पार्ट दे दिया गया है, कुछ अपडेट होंगे तो आगे मिलेंगे। हरियाणा current affairs अभी दिया जाना बाकी है।
फिर एक डिस्कशन ग्रुप होगा, ये टू वे ग्रुप होता है, इसके में आप हमारे कंटेंट से एसोसिएटेड डाउट पूछ सकते हैं हमारे एडमिन के एक्सपर्ट पैनल से। इस पर कई सारे अलग अलग स्टेट पीसीएस के सिलेक्टेड लोग भी हैं, इंटरव्यू दिए हुए लोग हैं, तो आपके डाउट को सॉल्व करेंगे। अगर आपका कोई भी डाउट Haryana pcs के syllabus संबंधित है उसको तुरंत ही सॉल्व किया जाएगा। विद इन सिक्स आवर्स यहाँ पर आपके सारे डाउट को यहाँ पर दिन के समय में यानी वर्किंग आवर्स में सॉल्व किया जाएगा। ये मैक्सिमम टाइम यहाँ पर बताया जा रहा है। वैसे आपके डाउट्स को हमेशा रियल टाइम निपटाया जाता है। आपको जब तक नहीं समझ में आता तब तक हमारे एडमिन बताते रहेंगे। और छोटा वीडियो चाहे बनाना पड़े, चाहे वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करना पड़े, चाहे कोई पिक पिक के माध्यम से या ग्राफिक के माध्यम से आपको समझाना पड़े, हमारे एडमिन तत्परता से हर डाउट को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं हमारे डिस्कशन ग्रुप में। मान लीजिए जिन लोगों ने सिर्फ टेस्ट सीरीज और हरियाणा के जी के करंट का ग्रुप ज्वाइन किया तो आपको उस हिसाब से मिलेगा, फिर आपको डिस्कशन ग्रुप नहीं मिलेगा। अब मटेरियल पीडीएफ देख लेते हैं। साइंस के लिए जो है कंप्लीट मटेरियल पेड ग्रुप में दे दिया गया, उतना ही काफ़ी है। साइंस के कैसे भी क्वेश्चन आ जाए, चाहे प्रीवियस ईयर pattern के हिसाब से, चाहे नए क्वेश्चन, आप आराम से मैक्सिमम क्वेश्चन इसमें निकाल ले जाएंगे। देखिए study for civil services जरा भी क्लेम नहीं करता है कि HCS का जो पेपर होगा उसमें जो है सौ के सौ हमारे क्वेश्चन आ जाएंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि जानबूझकर कुछ डिफिकल्ट लेवल के सवाल बनाए जाते हैं पेपर को बैलेंस रखने के लिए। करीब सौ में से हर साल आपको आठ से दस सवाल ऐसे देखने को मिलेंगे जो काफ़ी डिफिकल्ट लेवल के होते हैं। कई बार एक आध सवाल जो है यूपीएससी लेवल के भी बन जाते हैं, यूपीएससी prelims टाइप के, ठीक है। लेकिन अभी भी एलिमिनेशन वाले को उन्होंने हटाया नहीं है और आराम से कुछ जानकारियों के होते हुए भी आप बहुत सारी जानकारियों को ना जानते हुए भी क्वेश्चन तक पहुंच सकते हैं। वो कैसे पहुंचते हैं उसका मेथड अभी वीडियो के अंतिम हिस्से में बताऊंगा। साइंस के लिए किसी बुक की जरूरत नहीं है, एनसीईआरटी की रीडिंग की जरूरत नहीं है। आपको जो कंटेंट दिया गया है वो सफिशिएंट होगा यहाँ पर साइंस के मैक्सिमम क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। current affairs में नेशनल इंटरनेशनल वाला current अफेयर जो है मई 2022 से लेकर जनवरी 2023 तक का अब तक का अपडेटेड हमने दे दिया है। बाकी आपको मिलता रहेगा हर मंथ के एंड में। जैसे फरवरी मंथ का current अफेयर आपको दो मार्च तक करीब मिल जाएगा। current अफेयर के लिए HCS पेपर के लिए कोई मैगजीन आपको देखने की जरूरत नहीं है, नहीं है, नहीं है। कई बार लोग पूछते हैं, उस वजह से मैं हाईलाइट कर रहा हूँ इस बात को कि जितना current अफेयर आपको ग्रुप में दिया गया है उसी से आपका काम हो जाएगा। आप मैक्सिमम क्वेश्चंस अपने ओएमआर में अटेम्प्ट कर सकेंगे, किसी भी अदर मैगजीन या सोर्स की जरूरत नहीं है। History of India national movement के लिए तमाम तरह की बुक्स आती हैं मोटी मोटी, लेकिन इतना टाइम नहीं है हमारे पास। जैसे आप देख रहे हैं कि टेंटेटिव डेट मई है, ज़्यादा से ज़्यादा कब तक हो सकता है, जून में हो जाएगा, तो इतना समय नहीं कि किसी बुक को लेकर पढ़ा जाए। हमारे जो नोट्स हैं वो आपके एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न पोर्शन को कवर करा देंगे, इंडियन नेशनल मूवमेंट को भी कवर करा देंगे और आप मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है सॉल्व कर सकेंगे इसी कंटेंट से, ठीक है। हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। आपने देखा कि बाईस से चौबीस सवाल, कभी बीस, कभी चौबीस, कभी बाईस, ये आते ही हैं हिस्ट्री में। इस वजह से आपको हिस्ट्री को ध्यान देना जरूरी है। हिस्ट्री को मैंने टॉप प्रायोरिटी पर रखा है, ये ज़्यादा समय आपका लेगी, लेकिन अगर आपने इस पर पकड़ बनाई तो आप औरों से आगे निकल सकते हैं कट ऑफ में। वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी के लिए भी कोई एनसीईआरटी बुक या फिर मोटी बुक की ज़रूरत नहीं है। स्टैंडर्ड बुक्स ही हमारा जो कंटेंट है वो सफिशिएंट है। लास्ट टाइम भी जब री एग्जाम हुआ था या फिर जब दो हज़ार इक्कीस वाला था, मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है study for civil services से थे। और मैं तो यहाँ तक आपको दिखा सकता हूँ प्रूफ, कई सारे हमने शेयर किए थे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमारे टेलीग्राम में सितंबर दो हज़ार इक्कीस की पोस्ट देखिए, हमने सारे स्क्रीनशॉट वहाँ पर शेयर किए थे जो Indian geography, world geography question जो है हमारे कंटेंट से आए थे।
इंडियन पॉलिटी, इंडियन कल्चर का मटेरियल दे दिया गया आपको, इंडियन इकोनॉमी का कंप्लीट मटेरियल दे दिया गया, इतना ही सफिशिएंट होगा, किसी बुक की जरूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी। मैक्सिमम क्वेश्चन आप जो है हमारे नोट से कर सकते हैं। हरियाणा स्पेशल में आपको जीके, हरियाणा का बजट 2022-23, इकोनॉमिक सर्वे 2021-22, हरियाणा की स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 दे दी गई है अपडेट करके। हरियाणा स्पेशल करंट अफेयर अभी थोड़ी देर में, थोड़े दिन में अपडेट करके आपको मिल जाएगा। हरियाणा जीके संबंधित कुछ एक्स्ट्रा नोट्स भी आगे दिए जा सकते हैं, बहुत शॉर्ट में होंगे वो, 10 से 20 पेजेस में वो आपको आगे मिल जाएंगे। अभी जो नोट्स दे दिया गया उसे पढ़ना आप शुरू कर सकते हैं। मैंने बताया कि हरियाणा जीके और हरियाणा करंट अफेयर का बेटे 3 से 4 सवालों का होता है, इस वजह से हम इसको टॉप प्रायोरिटी पर नहीं रख रहे हैं। हालांकि कंटेंट आपको जरूर देंगे जिससे आप वो वो वाले सवाल भी जरूर सॉल्व करें। अब मिसलेनियस की पीडीएफ भी हमने दे दी है आपको, क्योंकि मिसलेनियस में भी 2021 वाला जो पेपर हुआ था कैंसिल जो हो गया था उससे आए थे काफ़ी सारे सवाल। ये री एग्जाम में थोड़े कम सवाल आए थे, लेकिन मिसलेनियस बिल्कुल ज़रूरी है। ऐसा हो सकता है मिसलेनियस से 10 से 12 सवाल भी आ जाए। मिसलेनियस में आपका क्या क्या कवर होता है? मिसलेनियस में जो चीज़ें कवर होती हैं वो होती हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के अपडेट्स, ठीक है, लेटेस्ट एलिमेंट आपका सेंसस इसमें कवर हो जाता है। सेंसस से री एग्जाम में भी सवाल आया था और जो है पुराने एग्जाम्स में भी आता रहा है। सेंसस 2000 जो होना है 2021 वाला, उसका तो आप जानते हैं सब डिले हो गया कोविड के बाद से, और सितंबर से पहले शुरू ही नहीं होगा सेंसस का काम। तो सेंसस हमको इस वर्ष के लिए भी 2011 वाला ही तैयार करना है, इसमें डाउट नहीं रखिएगा। इसके अलावा कुछ मिनरल डेटा होता है, एग्रीकल्चर डेटा होता है, आ, कौन सा स्टेट किस फल के उत्पादन में आगे है, किस जो है अनाज के उत्पादन में आगे है, किस अयस्क के उत्पादन में आगे है, कौन सा मिनरल में कौन सा स्टेट टॉप पर है, ये सब जो है आपको मिसलेनियस पीडीएफ में अपडेटेड मिल जाएगा सारा कंटेंट। मतलब कुल मिलाकर समरी यही है कि जितना कंटेंट आपको दे दिया गया है आप लोग छः से साढ़े छः घंटे उसमें लगातार पढ़ना शुरू कर दीजिए। जो भी अपडेट्स होंगे वो आपको मिलते रहेंगे। हरियाणा जीके का अपडेट बाकी है, हरियाणा करंट अफेयर दिया जाना बाकी है, कुछ समय समय पर अपडेट हम लोग देते रहते हैं। मान लीजिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन दिया हुआ है आपका मिसलेनियस, मान लीजिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में कोई हेड बदल गया, वो हम करंट अफेयर में तो करा ही देते हैं, लेकिन फिर बाद में भी आपको मिसलेनियस की अपडेट्स की पीडीएफ मिल जाती है एग्जाम से पंद्रह दिन पहले, जिससे आप उसको और अपडेट कर सकें। ठीक है, लगातार अपडेट पर ही हमारी टीम काम करती है। जो भी Haryana pcs हमारा पिछला वाला बैच लिए होंगे, आप ये नहीं सोचिएगा कि उसी कंटेंट से हो जाएगा। हमारा कंटेंट हर दो दो तीन तीन महीने में चेक होता है, अपडेट होता है, और जो भी नया ग्रुप खुलता है उसमें एकदम अपडेटेड नोट्स उसमें दिए जाते हैं और कई बार आमूल चूल परिवर्तन किए जाते हैं। इसी वजह से लगातार बदलते pattern में भी मैक्सिमम सवाल जो है study for civil services के कंटेंट पढ़ने वाले छात्र सॉल्व कर पाते हैं। पेड ग्रुप में आपको लगातार कुछ ना कुछ गाइडेंस मिलता रहेगा। कुछ कभी हम स्मॉल पीडीएफ दे देते हैं, कोई एकदम इंपॉर्टेंट अपडेट हो गया, कोई जी जी ट्वेंटी की सबमिट मान लीजिए कोई भाग उसका हरियाणा में प्रस्तावित है तो उससे संबंधित शॉर्ट नोट्स दे देते हैं, वॉइस मैसेजेस आते रहते हैं। कई बार कई बार छोटा मोटा एरर करेक्शन भी होता है, अपडेशन होता है। मान लीजिए कोई मीटिंग कहीं प्रस्तावित थी, उसकी वेन्यू चेंज हो गई तो आपको हम बता देते हैं। इतना बारीकी से डेटा की जांच करने वाली और टीम आपको नहीं मिलेगी, इतना बारीकी से कोई नहीं ध्यान देता है। आपको एक बार नोट्स दे के छोड़ देंगे, कोई आपके डाउट को सॉल्व नहीं किया जाएगा। Study for civil services institute में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर कोई भी कंटेंट जिम्मेदारी के साथ पोस्ट किया जाता है, अगर उसमें पॉइंट वन परसेंट कोई एरर है तो उसको तुरंत जो है रेक्टिफाई किया जाता है, और कोई मान लीजिए अपडेट है तो उसको तुरंत स्टूडेंट्स तक कन्वे किया जाता है।
अब किस सब्जेक्ट के लिए क्या मटेरियल दिया गया उसके लिए पेड ग्रुप में मटेरियल कैसे देखें नाम से जो वीडियो आएगा, जिसको हम लोग वीडियो नंबर सेकंड बोलते हैं, उसको आप ध्यान से देख लीजिएगा तो और ज़्यादा आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। डिस्कशन ग्रुप का सपोर्ट जिनके पास है वो आप डिस्कशन ग्रुप में पूछिएगा। डिस्कशन ग्रुप में हमारे एक्सपर्ट एजुकेटर्स हैं, विषय विशेषज्ञ हैं, आपके कोई भी डाउट होंगे Haryana pcs syllabus संबंधित, उसके कंटेंट से संबंधित कोई भी बारीकी आपको नहीं समझ में आ रही है, बारीक जानकारी में आपको कन्फ्यूज़न है, कोई फैक्ट में कन्फ्यूज़न है, ठीक है, कोई ईयर में कन्फ्यूज़न है, ठीक है, किसी स्कीम में आपको पर्पस नहीं समझ में आ रहा है, तो सब चीज़ें वहाँ पर हमारे एडमिन पैनल आपको सॉल्व करके समझाएंगे। जिन लोगों ने हरियाणा की टेस्ट सीरीज का ग्रुप ज्वाइन किया वो यह टाइम प्लान है, मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया है कि ये टेंटेटिव प्लान है, जैसे कि डेट टेंटेटिव आई है, ये हमारा प्लान टेंटेटिव है। मान लीजिए इसमें कोई परिवर्तन हो जाता है, मान लीजिए कि एग्जाम डेट एक मई है, तो ये जो है डेट्स हम शिफ्ट करेंगे और अप्रैल में ही इस पूरी टेस्ट सीरीज को निपटा दिया जाएगा और आपको रिवाइज करने का समय मिल जाएगा। ये जिस ग्रुप में ये टाइम प्लान जाएगा उसी की टाइम प्लान के पीडीएफ में जिस डेट पर टेस्ट का टाइम प्लान दिया हुआ है उसी डेट पर रात आठ बजे आपको क्वेश्चन पेपर पोस्ट कर दिया जाएगा पीडीएफ में। फिर आंसर की आती है, उसमें जहाँ जहाँ पर जरूरी होता है एक्सप्लेनेशन भी पोस्ट किया जाता है। जो भी ये टेस्ट सीरीज पूरी नहीं बनेगी अपडेटेड, इसका वीडियो जो है यूट्यूब में पोस्ट किया जाएगा। वीडियोस का कोई कमिटमेंट कभी पेड ग्रुप पे नहीं होता है, किसी भी पेड ग्रुप के कंटेंट पर, जैसे टेस्ट सीरीज है, कोई पेड क्विज हो गई, उस पर यदि वीडियो बनेगा तो सभी के लिए फ्री रहेगा। ये आप जानते हैं, वीडियोस हमेशा फ्री थे, फ्री हैं और फ्री रहेंगे। study for civil services के वीडियो कोई भी बनेगा टेस्ट सीरीज पर या पेड क्विज पर या फिर हरियाणा स्पेसिफिक किसी अन्य कंटेंट पर, हरियाणा current affairs पर या अपडेटेड जी के पीडीएफ पर, तो जो है यूट्यूब में पोस्ट कर दिया जाएगा। प्लान ऑफ एग्जामिनेशन या फिर परीक्षा योजना ब्रीफली आपको समझा देते हैं, बड़ा सरल है, ज़्यादातर स्टेट पीसेस में यही फॉलो होता है। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होगा, इसमें टू पेपर्स होंगे और पहला पेपर होगा यहाँ पर पेपर वन का जीएस का, यानी जनरल स्टडीज़ का, इसी की तैयारी जो है हमारे prelims ग्रुप में कराई जाएगी। सौ मार्क्स का पेपर होता है, इसमें से कट ऑफ बनता है। जो पेपर कैंसिल हुआ था, जो सितंबर दो हज़ार इक्कीस में हुआ था, उसमें जो है कट ऑफ गया था सिक्सटी एट पॉइंट समथिंग गया था, हम इसको मान ले रहे हैं सिक्सटी नाइन, ठीक है। ये जो है जनरल कैटेगरी के लिए गया था, फिर अलग अलग कैटेगरीज के हिसाब से जैसा था वो मैं यहाँ पर बाईं तरफ लगा दे रहा हूँ, वो आपको बेनिफिट मिलेगा। हम मैक्सिमम टारगेट करके चलेंगे, इस वजह से मैं हाईएस्ट कट ऑफ आपको बता रहा हूँ, उसी से अवगत करा रहा हूँ। फिर आपका civil services aptitude test है, सौ मार्क्स का है, ये क्वालिफाइंग पेपर होगा, यानी कि इसमें थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स आपको सॉल्व करने हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि civil services aptitude test shall be a qualifying paper with minimum qualifying marks fixed at thirty three percent. Result of preliminary examination shall be based on the marks obtained in paper one only. यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है, आपको सिर्फ ये civil services aptitude test या पेपर टू में केवल थर्टी थ्री परसेंट लाने हैं। मेरिट में या फिर जो कट ऑफ बनेगी प्रिलिमिनरी की, उसमें पेपर टू का कोई रोल नहीं होगा, कट ऑफ जो बनेगी सिर्फ जीएस वाले मार्क्स पर बनेगी। फिर इसमें फर्दर क्लियर किया गया है कि भाई इसमें negative marking होगी वन फोर्थ की, ठीक है, यानी कि आपके अगर चार प्रश्न गलत हुए तो एक सही वाला वहाँ से काट लिया जाएगा, जैसे कि ज़्यादातर केसेस में होता है, बीपीएससी में भी आ चुका है, यूपीपीसीएस में वन थर्ड मार्किंग होती है। देन आपका मेंस का रिटन एग्जामिनेशन है, ठीक है, मेंस का रिटन एग्जामिनेशन होगा prelims के बाद, इसमें पेपर वन होगा, paper two, paper three, paper four. Optional subject की लिस्ट दी हुई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। ऑप्शनल सब्जेक्ट की लिस्ट यहाँ पे दी हुई है, करीब आपको देखने को मिल जाते हैं उनतीस तरीके के ऑप्शनल आपको देखने को मिल जाते हैं। और फिर इसमें टोटल छः सौ मार्क्स का ये बनेगा।
फिर आपका पर्सनालिटी टेस्ट वाइवा वोस या फिर इसको सिंपल भाषा में इंटरव्यू कह सकते हैं, ये पिछहत्तर मार्क्स का होता है और फिर फाइनल आपकी मेरिट बनेगी। ये देखा जाएगा कि आप कौन सी पोस्ट यहाँ पर डिजर्व करते हैं haryana pcs में। तो हमारी तैयारी यहाँ पर, मतलब हमारा जो कमिटमेंट है, जो study for civil services as an institute अभी केवल prelims की तैयारी करा रहा है। हमारा कमिटमेंट यहाँ पर सिर्फ prelims के जी एस वन पेपर को लेकर है। इसमें आपको कुछ प्रैक्टिस भले ही दी जा सकती है, लेकिन हमारा कमिटमेंट सिर्फ और सिर्फ ये जी एस वन पेपर के लिए होगा। पेपर टू के लिए यहाँ पर कोई कंटेंट का सपोर्ट नहीं दिया जाएगा। आप डिस्कशन ग्रुप में अपने डाउट जरूर पूछ सकते हैं पेपर टू से एसोसिएटेड। जो है पेपर टू के लिए आप सिंपली क्या करिए कि पी वाई क्यू यहाँ पे सॉल्व कर लीजिए। कई बार पी वाई क्यू से बहुत अच्छा आइडिया मिल जाता है। लास्ट के दो साल के बाद सॉल्व करिए, एक जो सितंबर 2021 का पेपर था और एक जो री एग्जाम पेपर था, काफ़ी कुछ वहाँ पर आप समझ जाएंगे और इतना भी टफ नहीं है थर्टी थ्री परसेंट स्कोर करना। हाँ, जी एस वन में बहुत टफ यहाँ पे है। पेपर टफ होने के बावजूद कट ऑफ बहुत कम नहीं रहता। मैंने आपको बताया कि सिक्सटी नाइन के आसपास यहाँ पर रहा था आपके कैंसिल्ड वाले में। री एग्जाम का तो खैर डिक्लेयर नहीं किया था कमीशन ने, तो कहा नहीं जा सकता उसके बारे में। लेकिन यहाँ पर बहुत ही टफ है prelims निकालना। मेंस में तो फिर जो है पोस्ट के गुना कैंडिडेट रह जाते हैं, आप उनसे कम्पीट करेंगे, लेकिन prelims में आप जो है आधे नंबर से भी इधर उधर गायब हो सकते हैं मेरिट में से, और बड़ा फिर वहाँ पे दुख होता है अगर आप डिजर्विंग कैंडिडेट हैं। तो prelims निकालना बहुत टफ है और हमारा फोकस यहाँ पर अभी सिर्फ prelims पेपर को लेकर है। कई सारे स्टूडेंट्स के कुछ सवाल होते हैं, उनको यहाँ पर ले ले रहे हैं। फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस के इस पोर्शन में बार बार पूछे जाने वाले सवाल स्टूडेंट्स से होते हैं। जैसे कई सारे स्टूडेंट्स जो नए नए तैयारी करते हैं वो पूछते हैं कि इतना सब कुछ कैसे याद होगा। देखिए, अगर आप मुझसे पूछते हैं इतना सब कुछ कैसे तैयार होगा, तो मैं कहता कि जितना study for civil services करा रहा है, जितना आपको प्रैक्टिस कंटेंट दिया जा रहा है हमारी गाइडेंस में, सब कुछ तैयार हो जाएगा। लेकिन अगर कोई पूछता है कि ये सब कैसे याद होगा, तो मेरा उत्तर होता है कि किसने कहा है आपको याद करने के लिए। आपने पूरा नोटिफिकेशन पढ़ा होगा, आप पढ़ लीजिए जाकर के। अगर किसी भी नोटिफिकेशन में इस साल के haryana pcs में, अन्य किसी स्टेट पीसीएस में, पुराने नोटिफिकेशन में क्या कहीं लिखा है कि स्टूडेंट्स को ये सब मेमोराइज करना होगा, क्या ऐसा लिखा है? तो इसका उत्तर है नहीं। जो चीज़ करने को नहीं कहा गया उसको हम लोग क्यों करेंगे, ठीक है। हम लोग क्यों करना चाहेंगे वो चीज़ जो कही नहीं गई है। आपको याद करने के लिए कहा ही नहीं गया है। आपको जो ये पोर्शन लिख के दिया गया है कि इन्वायरमेंट तैयार करना है, फिर आपका साइंस तैयार करना है, हिस्ट्री तैयार करना है, ज्योग्राफी, पॉलिटी, तो क्या ये उसमें लिखा गया है कि पॉलिटी का सब कुछ याद होना चाहिए, पॉलिटी का इतना पोर्शन याद होना चाहिए, लिखा ही नहीं है। तो हमें कुछ भी याद नहीं हो, करना होता है। हमें जो जिन पॉइंट्स को लिख करके दिया जाता है स्टेट पीसीएस के syllabus में, उनकी होती है तैयारी यानी कि प्रिपरेशन। तो प्रिपरेशन के लिए आपको इनफ कंटेंट दिया गया है एक्सपीरियंस टीम के द्वारा, आपको कराई जाएगी इस कंटेंट की प्रैक्टिस हमारे क्विज वाले ग्रुप में, और जो टेस्ट सीरीज आएगी उसमें आपकी प्रैक्टिस होगी लेटेस्ट ट्रेंड और pattern के हिसाब से। यही वो चीज़ें होती हैं जो तैयारी के लिए ज़रूरी होती हैं, और तैयारी करके ही पुराने कई सारे लोग सिलेक्ट हुए हैं। कुछ नया काम आप नहीं करने जा रहे हैं, याद नहीं करना होता syllabus को। आपको बस syllabus की करनी होती है तैयारी, और आपको बस उतनी तैयारी करनी होती है कि आप ऑप्शंस को आइडेंटिफाई कर ले जाएं, क्योंकि जो एमसीक्यू बेस्ड पेपर है उसमें नहीं चेक करेगा कि आप आ, उस क्वेश्चन के सारे स्टेटमेंट आपको अच्छे से आते थे कि नहीं, आपको डेप्थ में बात पता थी कि नहीं। O M R based paper में बस यही तो चेकिंग होती है ना कि आप कट ऑफ क्लियर कर पाए कि नहीं क्लियर कर पाए।
आपको बस ये देखा जाएगा कि एक ऑप्टिमम जो स्कोर होना चाहिए वो सौ में से आपका है कि नहीं है। तो आपको ऑप्शंस को आइडेंटिफाई करने की ताकत बनानी है जो तैयारी में आपको करा दिया जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शंस आइडेंटिफाई करने के लिए आपको यहाँ पे जो टेस्ट होता है, जो प्रिलिमिनरी एग्जाम होता है, वो टारगेट करता है आपकी नॉलेज को टेस्ट करने के लिए नहीं, वो तो मेंस में होता है। आपका पॉइंट ऑफ व्यू पर्सपेक्टिव अलग अलग क्वेश्चंस में, अलग अलग पेपर्स में, भाषा के पेपर में, जीएस के पेपर में, ऑप्शनल में, वो सब जान लिया जाता है। यहाँ पर ये देखना है कि आपने इतने सारे जो फैक्ट्स पढ़े हैं हिस्ट्री के बारे में, पॉलिटी के बारे में, इकोनॉमिक बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में, हरियाणा स्टेट के बारे में, आप उन फैक्ट्स को आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि नहीं चार में से। बस इसकी तैयारी आपको करनी है और ये सब आसानी से हो सकती है। कई बार आप देखेंगे कि सारे फैक्ट्स आपको पता होना ज़रूरी नहीं है, एग्जैक्टली सारे फैक्ट आपको पता होना ज़रूरी नहीं होता है कई बार क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए एग्जाम में। जैसे ये क्वेश्चन आया था जो एक पेपर कैंसिल्ड हो गया था, इसमें स्लैश एंड बर्न मेथड जो है एग्रीकल्चर के अलग अलग स्टेट्स में किस नाम से जाने जाते हैं एरियाज में, उसको मैच करना था। मान लीजिए आपको झूमिंग पता है केवल तो उससे हो जाता। झूमिंग आपको बचपन से रटाया जा रहा है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, ये प्रचलित है। तो वन का सी यहाँ पर आपको बस यहाँ पे फाइंड करना था। वन का सी आपको किसमें मिल रहा है, केवल बी वाले में। तो इस वजह से आपको बाकी सारे पता होना भी ज़रूरी नहीं था। और ये एक क्वेश्चन नहीं, कई सारे क्वेश्चन के साथ है उसी पेपर में। अब जैसे हिस्ट्री का सवाल है, अगर आपको ये लग रहा है कि नामदेव जी के बारे में आपको जब तक सब चीज़ें नहीं पता होंगी ये नहीं हो सकता है क्वेश्चन, ऐसा नहीं है। अगर आपको सिंपल सी बात पता है कि गुजरात नहीं महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे, तो आपके सारे यहाँ मतलब ये आसानी से क्वेश्चन आपका निकल जाता। महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे ये, गुजरात से नहीं, तो ये वाला एलिमिनेट हो गया। तो कुल मिलाकर क्या बच रहा है आपका, आ, मतलब दो ये हर हाल में गलत है, आपको सत्य वाला फाइंड करना है तो दो वाला यहाँ पे हटा देते हैं, दो इसमें भी है तो ये एलिमिनेट हो गया, दो इसमें भी है एलिमिनेट हो गया, इसमें भी दो है तो एलिमिनेट हो गया, तो आंसर बच गया आपका सी। तो इस तरीके से सारी जानकारी कई बार आपको पता होना आवश्यक ही नहीं होता एग्जाम के लिए। अब हम ये री एग्जाम वाले पेपर में देख लेते हैं, ये जुलाई में हुआ था 2022 में। इसमें भी कई लोग कहते थे टफ है, ज़्यादातर क्वेश्चंस जो है एलिमिनेट हो सकते थे, केवल कुछ ही क्वेश्चंस जो है टफ थे, वो उनकी संख्या 10 से 12 से ज़्यादा नहीं थी। पब्लिक अकाउंट कमिटीज़ के बारे में पूछा है, अब इसमें चार स्टेटमेंट है, आपको लग रहा होगा कि चारों पता होने चाहिए, ऐसा नहीं है। आपको अगर बेसिक सी बात भी पता है, मेंबरशिप तो सभी को पता होती है लगभग कि इसमें पंद्रह लोकसभा से होते हैं और सात राज्यसभा से होते हैं, ये यहाँ पे रॉन्ग दिया हुआ है, तो ए वाला जो है हर हाल में रॉन्ग है। तो अब इसमें एलिमिनेट कर लीजिए, इसमें ए दिया हुआ है तो ये सही नहीं हो सकता, इसमें ए दिया है तो ये सही नहीं हो सकता, और इसमें भी ए दिया है तो ये सही नहीं हो सकता, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे डी। अठारह सौ सत्तावन के स्ट्रगल में तात्या टोपे की भूमिका के बारे में पूछा है, तो गिरी से गिरी हालत में हर एस्पिरेंट को ये पता होता है कि तात्या टोपे ने कहाँ से विद्रोह किया था। तात्या टोपे ने विद्रोह किया था या फिर विद्रोह को लीड किया था सेंट्रल प्रोविंस या फिर कानपुर से। तो यहाँ पर लिखा है मध्य प्रदेश और राजस्थान, तो ये वाला हर हाल में हमारा नहीं होगा, किसी भी तरीके से फोर तो हो ही नहीं सकता। तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, तो ये ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए। तो बहुत बेसिक सी जानकारी जो आपको पता होती है अक्सर, उसी से क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। इतनी बारीक जानकारी कि कहाँ पे मिले थे ये नहीं पता है, उनका वास्तविक नाम भी मान लीजिए भूल गए और कहाँ के निवासी थी अभी भूल गए, आंसर ए यहाँ पे सही हो जाएगा।
हिस्ट्री के क्वेश्चंस कुछ लोगों को टफ लगा था, कोई टफ नहीं है। धोंदो केशव कर्वे के बारे में आप थोड़ा भी जानते हैं कि ये जो है विडोज़ के लिए काम करते थे। विडो से इन्होंने रिमैरिज भी की थी, विडो रिमैरिज association की स्थापना की, विडोज़ के लिए पहले स्कूल की स्थापना की। तो पॉइनियर ऑफ वीमेंस एम्पावरमेंट यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पर ए का फोर होगा हर, हर हाल में, ए का फोर इसमें हो रहा है, तो यहाँ पर हमारा आंसर बी सही है और कोई नहीं सही हो सकता। तो इस तरीके से जो जानकारी आपके पास है उससे भी क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते हैं। बाकी ये जो लिस्टिंग वाले क्वेश्चन है इसमें आपको बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारा स्टडी कंटेंट इन्हीं टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस के लिए हमारा कंटेंट तैयार किया गया है। ऐसे कॉलम वाले क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, स्टेटमेंट एजम्पशन वाले क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हमारा कंटेंट प्रिपेयर किया गया है। इससे बिल्कुल आप बेफिक्र रहिए। कई सारे फैक्ट जो इवन बुक्स में नहीं दिए रहते हैं ये सब आपको मिल जाएंगे हमारे कंटेंट में, तो इससे आप बेफिक्र रहिए। आपको बस ध्यान देना है कि कैसे कंटेंट को बार बार रिवाइज़ करना है। कई बार आप बहुत छोटी सी जानकारी से बड़ा सा क्वेश्चन निकाल सकते हैं। जैसे ईस्ट के बारे में आप देखिए छः छः स्टेटमेंट यहाँ पे गिवन है, लेकिन इसमें परेशान होने की आवश्यकता नहीं। बस ये देखिए कि आप ईस्ट के बारे में क्या जानते हैं। ईस्ट एक फंगाई है, ये तो आप जानते हैं, फंजाई है मतलब, और इसमें लिखा है ऑल ईस्ट आर पैथोजेनिक. तो ये तो सभी को लगभग पता होगा कि ईस्ट का यूज़ होता है कई बार बेकरी में, कई बार अन्य प्रोडक्ट्स में, ठीक है, आ, इसका यूज़ होता है मतलब फूड इंडस्ट्री में। तो अगर सारे पैथोजेनिक होते तो फूड इंडस्ट्री में यूज़ कैसे हो सकता था? तो आपको ये अंदाज़ा लग गया कि ये सिक्स वाला हर हाल में गलत है, वन वाला सही है, तो बस ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे। इसमें वन नहीं है इन वाले पेयर में, तो ये वाले एलिमिनेट हो गए, ठीक है। इसमें आपका सिक्स है तो ये वाला एलिमिनेट हो गया क्योंकि सिक्स नहीं होना चाहिए था, तो आंसर सही हो जाएगा वन टू थ्री फोर। मैंने ऑप्शन देखे ही नहीं बाकी सारे, क्योंकि जितनी जानकारी हमको पता थी उससे भी क्वेश्चन निकाला जा सकता था। तो ये सब जो है मेथड्स होते हैं, ये कई सारे बहुत लोगों को पता भी होंगे, कुछ मैंने इनोवेटिव नहीं किया है। बस ये ध्यान रखिएगा कि पेपर हमेशा टफ नहीं होता, कई बार टफ उसको दिखाया जाता है। आप देखेंगे कई सारे फैक्ट बेस्ड यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं, कुछ यहाँ पे कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन है, लेकिन उसमें भी किसी कहीं ना कहीं तरीके से फैक्ट्स को प्रधानता दी गई है। तो फैक्ट्स बहुत ज़रूरी हैं और फैक्ट पर आधारित हमारा कंटेंट है। बहुत बहुत मिनिमम नंबर ऑफ पेजेस में कंटेंट को यहाँ पर डिज़ाइन किया गया है। आपको मोटी मोटी बुक्स नहीं पढ़ना है, टाइम वेस्ट नहीं करना है, आपको हमारे कंटेंट को स्टडी करना है, रिवाइज करना है, पेड क्विज में कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, टेस्ट सीरीज लगानी ध्यान से और पूरा गाइडेंस लेना है, और आप आसानी से cut off marks at least clear कर सकते हैं, भले ही सारे क्वेश्चन ना कर पाएँ, और सारे क्वेश्चन करना ज़रूरी भी नहीं है आपको prelims में।